फंसी हुई तो नजर आ ही रही है। प्रेम कुमार जी, किस रूप में देखते हैं आप maharashtra की राजनीति में bhagat singh koshyari का जो ये बम है वो कहाँ कहाँ उसकी जो धमक है कहाँ कहाँ सुनाई दे रही है? क्योंकि सियासी तौर पर देखें तो सब तरफ हर पार्टी उसके नेता इस बात की, और हमारे दो लोग जो ऑलरेडी वहां बैठे हुए हैं mumbai और थाने में, सूर्य प्रकाश मिश्रा जी थाने से और mumbai से जुड़े हुए हैं धनंजय जी, दोनों कह रहे हैं कि परिस्थितियां जो हैं वो अब बदल चुकी हैं। और अभी uddhav thackeray जी को भी आपने सुन ही लिया। uddhav thackeray का बयान जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण बयान है ऐसे भी। प्रेम कुमार जी।
जी राजीव जी, ये जो बयान दिया है उन्होंने bhagat singh koshyari जी ने, आप देखते होंगे जो नकली बंदूक का पिस्टल होता है तो वो जब फायर होता है तो सामने अपने ही को चोट लगती है, हाथ घायल हो जाता है। तो उसी किस्म से ये हुआ है। ये एक संवैधानिक पद पर रहते हुए जो उन्होंने ये बयान दिया, ये बयान तो निश्चित रूप से हर कोई निंदा कर रहा है। BJP के ने भी बयान आ गया, डिप्टी सीएम देवेंद्र का भी आ गया, एकनाथ शिंदे भी बोल गए, सारी प्रतिक्रियाएं हैं हमारे पास और सारी प्रतिक्रियाओं को देख करके हम maharashtra की राजनीति को भी इस बयान के इर्द गिर्द समझ सकते हैं। bhagat singh koshyari एक ऐसे राज्यपाल हैं जिन्होंने रात के अंधेरे में एक सरकार बनाई थी BJP की एनसीपी के साथ। ये ऐसे राज्यपाल हैं जिन्होंने वर्तमान सरकार के बनने से पहले जो uddhav thackeray की सरकार थी उनको मतलब ईमेल की सूचना से ही अल्पमत में मान लिया था, यानी मेल से ही अल्पमत और बहुमत का उन्होंने फैसला कर लिया था। तो ये बात भी अभी सुप्रीम कोर्ट में है। तो ये इसकी पृष्ठभूमि में जाहिर है कि uddhav thackeray जी को इसकी टीस तो रही ही होगी कि उनकी एक सरकार को गलत तरीके से गिरा दिया और उसके कर्ता धर्ता यही महोदय हैं, उनको बनने से भी रोक रहे थे और बन जाने के बाद हटाने में भी यही व्यक्ति थे। तो जाहिर है कि uddhav thackeray की प्रतिक्रिया में वो टीस दिखती है। तो uddhav thackeray की प्रतिक्रिया बिल्कुल जायज नहीं है। वो राज्यपाल को वो चाहे जितना बचाकर बोलें, लेकिन वो मोटे तौर पर समझने वाली भाषा है कि ये कोल्हापुरी चप्पल से उनकी पिटाई होगी, यही वो संदेश देना चाहते हैं। बोलने का तरीका थोड़ा सा बचा के रखा कि वो राज्यपाल है, लेकिन माने वही साफ है, उसको कोई छुपी हुई बात नहीं है। दूसरी बात है कि maharashtra के राज्यपाल के तौर पर कोश्यारी जी का बयान भी बिल्कुल साफ है, चाहे इसके बाद कि उन्होंने कहा कि हमसे गलती हो गई, कि हम हमारी बात को गलत समझा गया, तोड़ मड़ोड़ कर कहा गया, इस तरह से उन्होंने बातें कही। लेकिन मैं कहता हूं कि ये धूर्तता है। लेकिन थोड़ा सा फिर से अपने आप को चेक करते हुए कि वो महामहिम है, उनके लिए धूर्तता शब्द का इस्तेमाल जो है खेदजनक होगा, तो इस शब्द को फिर मैं वापस लूं उसी राजनीतिक चतुराई के हिसाब से जो कोश्यारी जी ने कही है। तो ये जो है कि बयान दे देना और उसके बाद में उससे पीछे हट जाना, ये चूंकि उनका राजनीतिक अतीत भी है, समझदार नेता है, बुजुर्ग नेता है, तो वो इसका मतलब नहीं समझते हैं, वो ये तो हो ही नहीं सकता। वो इसका पूरा मतलब समझ रहे थे और ये भारतीय जनता पार्टी की जो लाइन और सोच रही है उसके अकॉर्डिंग है, ये उससे अलग हट करके नहीं है। ये बीजेपी के नेता कहते रहे हैं और कोश्यारी जी ने भी कहा है कि हम तो हमेशा कहते हैं, बोल करके उन्होंने कहा कि राजस्थान और गुजराती अगर वहां से हट जाएं तो वो आर्थिक राजधानी नहीं रह जाएगी, पैसा ही नहीं रह जाएगा। यानी जो maharashtra के लोग जो है फकीर हैं, भिखमंगा है, राजस्थान और गुजरात के लोग जो है वही आके उनको अमीर बनाए हुए हैं। तो ये जो इमोशन है, जो मैं थोड़ा खुलकर बोल रहा हूं और दूसरे लोग और भी खुलकर बोल रहे होंगे, तो ये इमोशन maharashtra की अस्मिता वाली बात को सतह पर लाती है, प्रमुखता से लाती है। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा रुक करके सोचते हैं कि थोड़े समय पहले तक जो सियासत हो रही थी कि हिंदुत्व की लाइन पर शिवसेना नहीं चल रही है, इसलिए शिवसेना में फूट हो रही है, ये बात थी। और आज अब यह स्थिति पैदा हो रही है कि maharashtra अस्मिता के लाइन पर एकनाथ शिंदे नहीं चल रहे हैं, ये वाली स्थिति आगे क्या होगा हमें नहीं मालूम, लेकिन ये स्थिति बन गई है बीजेपी से गठबंधन के बाद। अगर महाविकास आघाड़ी में हिंदुत्व का फैक्टर लाया गया था तो बीजेपी के साथ गठबंधन में यह maharashtra की अस्मिता का फैक्टर यहाँ पर पैदा हुआ दिखता है, क्योंकि bhagat singh koshyari बीजेपी के बड़े नेता रहे हैं, राज्यपाल रहे हैं, और उन पर क्या एक्शन बीजेपी लेती है, उनको सैक करती है या नहीं करती है, इस पर भी ये प्रश्न आगे बड़ा और खड़ा होने वाला है। तो ये राजनीतिक परिस्थिति दिख रही है। अब इसमें एकनाथ शिंदे जी का बयान भी देखना जरूरी है। उन्होंने कहा कि ये उनका निजी बयान है, ये हम उनसे सहमत नहीं है, और ये सहमत नहीं होने वाली बात देवेंद्र फडणवीस भी बोल रहे हैं। यानी देखिए, खुले रूप में उसको, इस बयान को गलत ठहराने की हिम्मत न देवेंद्र फडणवीस में है न एकनाथ शिंदे में है। तो यही वो स्थिति है जहां पर के शिवसेना के uddhav thackeray माइलेज ले सकते हैं या दबाव में ला सकते हैं। आपको ध्यान होगा कि ये maharashtra के mumbai और ठाणे का जो इलाका है, सबसे ज्यादा बगावती तेवर जो है, एकनाथ शिंदे का प्रभाव सब यहीं पर दिखा है। तो ये वो इलाका है जहां पर कि शिवसेना अगर maharashtra की अस्मिता का मसला मजबूती से uddhav thackeray उठाते हैं तो इसी मसले से वो एकनाथ शिंदे और उनके समूह पर आक्रमण कर सकते हैं। तो ये भी राजनीति इसमें नजर आती है। कुल मिलाकर के इस एक बयान ने पूरी maharashtra की राजनीति को नई करवट लेने के लिए उद्वेलित कर दिया है। जी।
उद्वेलित कर दिया है, बिल्कुल सही कह रहे हैं। लेकिन ये बयान है क्या? जो साथी बाद में जुड़े हैं आप लोगों के लिए एक बार फिर से सुनाते हैं कि राज्यपाल bhagat singh koshyari ने क्या कुछ कह दिया कि आज बवाल मचा हुआ है चारों तरफ। कोई भी ऐसी पार्टी नहीं जो bhagat singh koshyari के साथ हो, सब bhagat singh koshyari जो राज्यपाल है maharashtra के उनके खिलाफ बोल रहे हैं। कोई भी राज्यपाल महोदय के बयान से इत्तेफाक नहीं रखता, उनके बयान को नकार रहे हैं तमाम लोग। उप मुख्यमंत्री फडणवीस, चाहे मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, चाहे पूर्व मुख्यमंत्री uddhav thackeray, ऐसे तमाम लोग जो हैं वो कह रहे हैं कि नहीं, ये ठीक नहीं कह रहे हैं, ठीक नहीं। उसके अलावा चाहे एनसीपी हो, कांग्रेस हो, सब, और BJP के लोग भी, BJP के अंदर खाने में भी यानी फंसा दिए हैं क्या bhagat singh koshyari। आइए उन्होंने क्या कहा पहले वो सुन लेते हैं, बाद में उनका बयान आया है वो भी आपको सुनाऊंगा, लेकिन पहले ये सुनते हैं कि कहा क्या था, आखिर बवाल क्यों मचा है।
कभी कभी मैं यहाँ लोगों से कहता हूँ maharashtra में कि भाई maharashtra में विशेष करके mumbai, थाने, यहाँ से गुजरातियों को निकाल दो और राजस्थानियों को निकाल दो तो तुम्हारे यहाँ कोई पैसे बचेगा ही नहीं। ये राजधानी जो है, जो कहलाती है आर्थिक राजधानी, आर्थिक राजधानी कहलाएगी नहीं।